नमस्कार साथियों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अब black japan paint के बारे में। black japan paint का किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है और इसके फ़ायदे क्या हैं। और यहाँ पर रहा ये black japan रूबाइन का ये जो है कंपनी का ये पेंट आप देख सकते हैं, प्रीमियम सिंथेटिक एनामल पेंट है ये और इसकी एमआरपी है दो सौ सत्तर रुपये। दो सौ सत्तर रुपये जो है यहाँ पर एमआरपी है, लेकिन आपको डिस्काउंट में जो है कि आपका दो सौ तीस से ढाई सौ रुपये तक जो है वो आपको मार्केट में मिल जाएगा। और ये एक लीटर की पैकिंग है, इसमें जो है वो अलग अलग पैकिंग्स आती हैं, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल, चार लीटर और दो लीटर, इस तरह से जो है वो आपको आसानी से ये मार्केट में मिल जाएगी पैकिंग्स अलग अलग क्वांटिटी में। और इसके साथ मैं आपको बता दूं कि इसमें भी आपको जो है सौ से डेढ़ सौ एम एल जो है एक लीटर में तारपीन या फिर थिनर ऐड कर सकते हैं। और ऐड करने के बाद ही आप इसका इस्तेमाल जो है वुड के ऊपर, वुड के सरफेस के ऊपर करेंगे। और भी बहुत सारी जगह जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आज बात करेंगे डोर frame और window frame के सरफेस में black japan का पेंट का इस्तेमाल करने से क्या फ़ायदे होते हैं। तो साथियों, black japan paint का इस्तेमाल करने से पहले आप वुड प्राइमर के दो कोट ज़रूर कर लीजिए। हर एक कोट के बाद जो है वो आपको छः से आठ घंटे सूखने के बाद दूसरा कोट करना है और उसके बाद फिर से जो है black japan का एक कोट करना है। उसके बाद उसका भी इंतज़ार करना है छः से आठ घंटे तक सूखने का और फिर एक बार दूसरा कोट जो है black japan paint का करना है। तभी आपकी वुड frame जो है, चाहे वो डोर frame है चाहे वो window frame है, वो दीमक से सुरक्षित रहेंगी और उसमें मॉइस्चर से जो है कोई भी नुकसान नहीं होगा। मॉइस्चर से क्या होता है कि आपकी जो डोर या window frame है उसकी वुड जो है वो उसमें दरारें आ जाती हैं, तो स्वेलिंग होती है, क्योंकि पानी जब हम क्योरिंग करते हैं, तराई करते हैं तो दीवार की तो पानी जो है कहीं ना कहीं आपकी वुड और वुड frame को ज़रूर लगता है, तो उससे जो है वो आपकी जो वुड है उसमें स्वेलिंग आ जाती है और जब वो सूखती है धूप से तो श्रिंकेज हो जाती है, जिससे उसमें दरारें आ जाती हैं। तो जब भी आप जो है वो black japan paint का इस्तेमाल करें, ध्यान रखें कि दो दो लेयर में जो है वो आपको ये काम पूरा करना है और उससे पहले आपको वुड प्राइमर ज़रूर करना है। अब इसकी कवरेज एरिया के बारे में आपको, कवरिंग एरिया के बारे में बता दूं तो आपको 120 से 150 स्क्वायर फीट जो है पर लीटर में ये कवरिंग एरिया होता है इसका। इतना 120 से 150 स्क्वायर फीट जो है अब ये कवर कर लेता है एक लीटर में एरिया। और मैंने आपको रेट के बारे में बता दिया, 230 से 250 रुपये पर लीटर आपको ये आसानी से मिल जाएगा। इसे सस्ते वाले में मिल जाते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी का आपको लेना चाहिए ताकि पेंट की थिकनेस ठीक हो और तरप, जो तारपिन होता है जिसे हम बोलचाल में तारपिन कहते हैं और टेक्निकल टर्म में टर्पेटाइन ऑयल कहते हैं, उसका इस्तेमाल आपको सौ से डेढ़ सौ लीटर, डेढ़ सौ एम एल जो है पर लीटर इस्तेमाल करना है और छः से आठ घंटे सूखने के बाद दूसरा कोट, दूसरे लेयर जो है उसकी, उसमें जो है वो आपको प्रोवाइड करनी है वुड के सरफेस के ऊपर। तो आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, ध्यान रहे, उससे पहले मैं बता दूं, ध्यान रहे कि आपके वुड का जो सरफेस है वो नीट एंड क्लीन होना चाहिए। सैंड पेपर से जो है आप उसकी अच्छे से फिनिशिंग कर लें, उसके सरफेस को स्मूथ करना ज़रूरी है वुड प्राइमर में भी और पेंट करते समय भी। तो आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो positive builder यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियो और जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।